तो जिसका हम सबको बेसब्री से इंतज़ार था, वो पल आ ही गया। मानसून सीज़न ऑफिशियली शुरू हो चुका है और बारिश में खाए जाते हैं गर्मा गर्म पकौड़े और गर्मा गर्म चाय। क्या बात है। तो चलिए हम भी बना लेते हैं corn bhajiya, वैसे ही जैसे Lonavla में मिलते हैं। तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। मैं Nikita Ahuja स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं। corn bhajiya बनाने के लिए हमें इन इंग्रेडिएंट्स की रिक्वायरमेंट है। स्लाइड चेक करें, वीडियो लाइक, दोस्तों के साथ शेयर और चैनल सब्सक्राइब भी। सबसे पहले हमने कॉर्न्स को बॉईल कर लेना है। मैंने यहाँ वन कप कॉर्न्स लिए हैं जिन्हें नमक डालते हुए बॉईल कर दिया है। एकदम एक्सट्रीम भी बॉईल नहीं करना है। अब हम प्याज ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ दो प्याज का इस्तेमाल किया है जिन्हें रफली चॉप किया था। अब क्या करना है ना, इन सब का हमें मिक्सचर बना लेना है। तो आप चाहें तो ब्लेंडर में ब्लेंड कर सकते हैं। ये बाइंडिंग में काफ़ी आसान हो जाएगा अगर आप ये प्रोसेस करते हैं तो। चलिए अब हम बेसन ऐड करेंगे जो कि मेन इंग्रेडिएंट है। हाफ अ कप बेसन का इस्तेमाल करेंगे और मैंने यहाँ डेढ़ चम्मच राइस फ्लावर का इस्तेमाल किया, यानी कि चावल के आटे का। अगर ये अवेलेबल नहीं है तो कॉर्नफ्लावर या मैदा का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा आमचूर अगर है तो वो भी ऐड कर दें, स्वाद अनुसार नमक और जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देंगे। इसके बाद मैं करी पत्ते को थोड़ा सा हाथों के सहायता से ब्रेक करते हुए ऐड कर रही हूँ एंड हींग, ताकि एसिडिटी ताकि एसिडिटी ना हो। बस अब इन सारी चीज़ों को हमें बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेना है। हाथों की सहायता से ही आप ये करें तो ये आसानी से मिक्स हो जाएंगे। जैसे हम पकौड़े बनाने के लिए तैयार करते हैं ना बैटर, वैसा ही बैटर हमें फॉर्म करना है। थोड़ी सी आप सोडा ऐड कर देंगे जैसे आप पकौड़ों में ऐड करते हैं, और इसका बैटर तैयार हो चुका है। बिल्कुल यही ना फ्लोइंग होना चाहिए ना ज़्यादा थिक होना चाहिए। अब आपको मैं एक बताती हूँ कि क्या मिस्टेक होती है लोगों से। ये देखिए, थोड़ा सा हल्का सा बैटर ले लेंगे, इसे गरम-गरम तेल में ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर क्या है ना, अगर आप इसे स्टार्टिंग से ही तेज़ आंच पर फ्राई करते हैं ना, तो आपके पकौड़े जो हैं या आपके भजिया जो है वो डार्क कलर के हो जाएंगे, यानी बाहर से तो एकदम ब्राउन हो जाएंगे लेकिन अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे। तो सही तरीका ये है, आपको इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। भले पाँच मिनट ज़्यादा समय लगेगा लेकिन ये बराबर से फ्राई हो जाएंगे। तो ये आप डिफरेंस देख सकते हैं, ये डार्क वाले और लाइट वाले। तो गर्मा गर्म corn bhajiya एकदम Lonavla स्टाइल में बनकर रेडी है। इसे सर्व कर रहे हैं लहसुन चटनी के साथ, green chutney, tomato sauce and गर्मा गर्म चाय जो अब तक बनी नहीं है इस वीडियो में, इस वजह से शो नहीं हो पा रही है। तो चलिए आप भी ज़रूर से ये रेसिपी आज ही ट्राई करें एंड मुझे कमेंट करके बताएं कि कैसी रही आपके लिए। लुक एट द टेक्सचर, बहुत ही अमेजिंग है एंड बिलीव मी बहुत स्वादिष्ट भी है और झटपट बन जाते हैं। तो लाइक, शेयर और चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी यमी रेसिपीज़ आपके साथ हम शेयर कर सकें। मिलते हैं अगले एपिसोड में एक ब्रांड न्यू रेसिपी के साथ। Until then, follow us on all social media platforms, Instagram Nikita Cookbook, Facebook, YouTube, Twitter Nikita Ahuja. This is me Nikita signing off. Until next time, bye bye, take care, stay healthy, stay happy, stay safe.